Hello friends, welcome to my channel Mahila Toofan. मेरी जितनी भी सखियां हैं, सहेलियां हैं, बहनें हैं, उनके लिए मैं आज ये वीडियो जितिया व्रत पर लेकर आई हूँ। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो उनका आंसर भी मैं इस वीडियो में दूंगी। तो जैसे कि शाम को सिंदूर लगाएं या नहीं लगाएं या सुबह लगाएं। तो शाम को हमें बालों से नहाना है, शैम्पू नहीं करना है, बालों से सिर्फ पानी से नहाना है। और जिनकी सास हैं वो बाल पोंछ सकती हैं, जिनकी नहीं है वो बालों से पानी गिरने दें और गीले बालों में ही अपने सारे पूजा पाठ के जो नियम करने हैं वो आपको करने हैं। और सिंदूर तो जिनकी सास जिनकी सास नहीं है वो सिंदूर नहीं लगाएंगी, और जिनकी सास है वो शाम में नहाने के बाद नाक से मांग तक सिंदूर लगाएंगी, कंघी नहीं करना है, वो लगाएंगी। लेकिन जिनकी सास नहीं है वो सिंदूर नहीं लगाएंगी, वो पारण के समय सिंदूर सिंदूरा से लगाकर तब पारण करेंगी, वो सिंदूर नहीं लगाएंगी। दूसरा नियम है, पहले बच्चे को आप जितिया का धागा या माला पहनाएं, उसके बाद आप खुद पहने और पूजा करें। तो इस तरह से आप इस नियम का पालन करें आज शाम को। तीसरा नियम है कि जो जितिया का धागा मिलता है मार्केट में, बाज़ार से, उसमें पहले से ही गांठें बनी होती हैं, तो वो उसका डिज़ाइन होता है, तो उस पर आप मत जाएं। आप अपने से आपके जितने बच्चे हैं उस धागे में फिर से नॉर्मल तरीके से जैसे गांठ बांधा जाता है बांध लें। और कुंवारी कन्या है, आपकी बेटी है, तो उसके नाम का भी आप ज़रूर गांठ बांधें। अगर शादीशुदा है और आपके यहाँ चलता है तो आप शादीशुदा बेटी के नाम से भी गांठ बांध सकती हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। चौथा नियम है कि पारण के समय में जब हम सुबह उठते हैं तो पारण के समय में हम पहले से जो यूज किया हुआ ब्रश है, जूठा ब्रश या उसका यूज़ हमें नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, आम और नीम का भी दातुन को यूज़ नहीं करना है। तो आप कोई भी दूसरा दातुन का यूज़ कर सकती हैं, कोई फूल है, प्लांट है या कोई और दूसरा ट्री है, तो आप सखुआ का खासकर अच्छा माना जाता है, तो सखुआ के दातुन से या अमरूद के दातुन से भी आप उस दिन अपने दांतों को साफ़ करें, क्लीन करें। और जीभी भी आप उसी दातुन से बना के बीच में चीरा लगा के कर लें। जीभी का भी जो पहले से यूज किया उसका ना करें, नहीं तो आप नया जीभी, नया ब्रश भी ले सकती हैं। तो इस तरह पहले आप अपने दांतों को, मुंह को साफ़ करें। और पांचवा नियम में मैं बताऊंगी कि अरियार बरियार का जो पौधा प्लांट होता है उसकी इस दिन शाम को बहुत लोग पूजा करते हैं, जिनके यहाँ ऐसा चलता है, ऐसी प्रथा है, मान्यताएं हैं। और जो लोग नहीं करते हैं वो ना करें, क्योंकि नया प्रचलन नहीं करना है, जो आपके पूर्वज करते आए हैं वही आप कीजिएगा। तो जो लोग अरियार बरियार की पूजा करते हैं, प्लांट की, पौधे की पूजा करते हैं, उनको कैसे करनी है तो मैं बता देती हूँ। तो आटा चावल का आटा, चावल का आटा और उसमें हल्दी मिलाकर, उसको हम लोग लेप भी कहते हैं, तो उसको आप क्या कीजिएगा, जो अयार बरियार का पौधा है उसमें उसको लगाइएगा। और अरियार बरियार का पौधा को सजाने के लिए आप वो आटा नहीं है तो आप चावल का आटा नहीं है अगर आपके पास, तो नॉर्मल जो आटा फ्रेश हो, शुद्ध हो, जो जूठा ना हो, उसका भी आप यूज़ हल्दी में मिलाकर उस प्लांट को लगा सकती हैं, उस लेप को लगा सकती है बनाकर। उसके बाद है कि आप सिंदूर लगाएं, अक्षत चढ़ाएं, फूल चढ़ाएं, माला चढ़ाएं। और जितिया का जो माला हम बच्चों को पहनाते हैं, खुद पहनते हैं, तो वो भी थोड़ा सा वहाँ छुआ लें, टच करा लें, रखें। चाहे आप माला मोती में पिरोई हुई हो, जितिया बनाई हो सोना का या धागा में, वैसा करें। उसके बाद आपको क्या करनी है, लाल या पीला कोई नया कपड़ा, लाल कपड़ा ही शुद्ध माना जाता है। कोई भी नया कपड़ा, अगर ब्लाउज पीस का बच्चा हो, लाल कपड़ा या कोई नया कपड़ा, काला सफ़ेद नहीं, तो उस नए कपड़े को आप जो है अस्तर भी होता है ब्लाउज का, उसको भी आप अरियार बरियार के प्लांट में बांध दें, बांध दें। उसके बाद वहीं पूजा पाठ करके आप बैठकर कथा सुने। और ऐसा करना बहुत शुभ, बहुत उत्तम, बहुत अच्छा माना जाता है। जिन लोगों में अरियार बरियार प्लांट की पूजा की जाती है वही इस तरह से अपनी पूजा संपन्न करें। और छठा नियम है कि पारण क्या करें। तो पारण में जैसे मैं बहुत सारी वीडियो में बताई हूँ कि अपने घर का बना हुआ भोजन ही करना चाहिए, ताज़ा भोजन करना चाहिए, गर्म पानी पीना चाहिए, गर्म दूध पीना चाहिए। तो इस तरह से आप गर्म पानी, गर्म दूध पीकर अपना पारण व्रत को तोड़ सकती हैं, खोल सकती हैं। उसके बाद अपने घर का बना हुआ ताज़ा भोजन करें। बहुत सारे लोग होते हैं जो लहसुन प्याज नहीं डालते हैं पारण के दिन अपने भोजन में, और कढ़ी बड़ी बहुत सारी भोजन बना के पकवान खाते हैं, बचका कुछ भी, लेकिन बहुत सारे लोग लहसुन प्याज नहीं डालते हैं। तो आपके यहाँ जैसा चलता है वैसा ही करें इस व्रत में। और सूर्योदय के बाद से लेके बारह बजे तक आप पारण कर सकती हैं। पारण का कोई शुभ मुहूर्त डेट फिक्स नहीं है। आपका सूर्योदय के बाद दिन बदल जाता है और हम लोग कोई भी व्रत चौबीस घंटा करते हैं, सूर्योदय के बाद ही पारण करते हैं। हम लोग बिहार से हैं तो बिहार में ऐसे ही नियम पालन करते हैं। बाकी आपके यहाँ जैसा होता होगा और सब देख लें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल बनाए हैं तो सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक व्यूअर है मेरी, सब्सक्राइबर भी हैं, उनका कमेंट था कि दीदी मेरा आज पाँचवा दिन है, पीरियड्स में आज पाँचवा दिन है, तो मैं पूजा कर सकती हूँ। तो अगर आप नहा खा के दिन अपने बाल को धोई हैं शैम्पू से तो आज आप पूजा कर सकती हैं। फिर से बाल से तो बिना शैम्पू के आज नहाना ही है, तो नहा के बाल से आप और पूजा कर सकती हैं। लेकिन मान लीजिए कि आप नहा खा के दिन बाल नहीं धोई हैं, तो अगर आपके यहाँ आज शैम्पू लगाने का नियम है, बाल धोने का शैम्पू लगाकर, तब तो आज बाल में शैम्पू लगाकर धोकर आप पूजा कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नियम नहीं है तो सिर्फ पानी से जल ढाल कर पूजा करना सही नहीं होगा। तो ऐसे में आप पूजा ना करें, सिर्फ कथा सुन लें, दूर बैठकर कथा सुन लें और अपना जो नियम है, दान दक्षिणा है, जो भी सीधा देते हैं पारण के दिन वो दे दें। और सिंदूर आप लगा सकती हैं, अगर आपकी सास जिंदा है तो आप सिंदूर लगा सकती हैं, और जिनकी नहीं है तो वो नाक से सिंदूर या सिंदूरा सिंदूर सिंदूर ना लगाएं और वो पारण के दिन सिंदूर लगा के अपना काम कर सकती हैं। तो ऐसा आप कर सकती हैं। सिंदूर अगर सिंदूरा नहीं छूना है तो आप अपने घर में जो बड़ी है, कोई भी बड़ा सदस्य लेडीज़ हैं, तो उनसे भी आप सिंदूर अपने मांग में लगवा सकती हैं, वैसा कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से आपका व्रत सफल होगा। तो मैं आशा करती हूँ ये वीडियो से आप लोगों को थोड़ी सी यूजफुल रही होगी आप लोगों के लिए और व्रत करने में हेल्पफुल रही होगी। तो जितनी माताएं बहनें उनका व्रत सफल हो, अच्छे से हो और भूख प्यास कम लगे, आप लोग खुश रहें, मेरी वीडियो में बने रहें, ईश्वर से ही कामना है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।